अस्सलामुअलैकुम and welcome back to my YouTube channel. मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ caramel cake की recipe, जिसे आप caramel pudding भी कह सकते हैं and other name of this dessert is butterscotch pudding. इस डिलीशियस recipe को बनाना बेहद ही आसान है और यकीन माने ये recipe इतनी मज़ेदार बनकर तैयार होती है और आप इसे झटपट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो आप लोगों ने recipe के तमाम स्टेप्स को फॉलो करके लाजमी से ट्राई करना है। तो चलिए इस मज़ेदार recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। Recipe का कोई भी पार्ट मिस मत कीजिएगा, recipe को फुल वॉच कीजिएगा। Recipe वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले यहाँ पर हम butterscotch pudding के लिए इसका caramel रेडी करेंगे। यहाँ पर आज मैं आप लोगों को इसका caramel भी बनाना सिखाऊंगी। यहाँ पर एक पैन चढ़ाएंगे, आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा हम इसमें शुगर ऐड करेंगे और शुगर को जो है आप लोगों ने बिल्कुल ही लो फ्लेम पर अच्छी तरह से मेल्ट होने का वेट करना है। यहाँ पर शुगर जो है मेल्ट होना स्टार्ट हो चुकी है और इस पॉइंट पर आप लोगों ने जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी। दो से तीन मिनट लगते हैं और शुगर जो है अच्छी तरह से मेल्ट हो जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं शुगर का कलर जो है गोल्डन कलर का सा हो चुका है। तो इस पॉइंट पर हम इसमें वन टेबल स्पून बटर ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बटर ऐड करने के बाद यहाँ पर हम इसमें वन फोर्थ कप के करीब फुल फैट क्रीम ऐड करेंगे। आप घर वाली यूज़ करें या फिर टेट्रा पैक वाली, जो भी आप लोगों के पास अवेलेबल हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और इस पॉइंट पर आप लोगों ने फ्लेम को बिल्कुल ही लो रखना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे caramel का कलर कितना प्यारा सा गोल्डन कलर का सा हो चुका है। अभी लास्ट में हम इसमें वन फोर्थ कप के करीब मिल्क ऐड करेंगे। यहाँ पर मिल्क जो है जो भी आप यूज़ करना चाहते हैं आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और मिल्क को अच्छी तरह से मिक्स कर लेने के बाद आप लोगों ने बिल्कुल ही लो फ्लेम पर इसको दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से गाढ़ा होकर एक caramel शेप में आ जाए। दो से तीन मिनट कुक कर लेने के बाद यहाँ पर हमारा caramel जो है अच्छी तरह से गाढ़ा हो चुका है। तो ठंडा होने के बाद ये मज़ीद गाढ़ा हो जाएगा। इसको चूल्हे से उतार कर एक साइड पर रख लेंगे जब तक कि ये रूम टेम्परेचर पर ना आ जाए। अभी हम butterscotch या फिर pudding के लिए praline तैयार कर लेंगे। अब दोबारा से हम एक पैन चढ़ाएंगे और इसमें आधा कप शुगर ऐड करेंगे और शुगर को हम अच्छी तरह से मेल्ट होने का वेट करेंगे।
शुगर जो है यहाँ पर अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी है और इसका कलर भी गोल्डन कलर का सा हो चुका है। तो इस पॉइंट पर हम इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। ड्राई फ्रूट आप लोगों को जो भी पसंद हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इसमें थोड़े से बादाम और थोड़े से अखरोट ऐड करूँगी। इन दोनों का फ्लेवर जो है इस pudding में बहुत ही कमाल का लगता है और इसको एक से दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे और साथ ही हम इसमें थोड़ा सा बटर ऐड कर लेंगे। प्रालीन बनाते टाइम भी आप लोगों ने जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी, नहीं तो ये जल सकता है। यहाँ पर ड्राई फ्रूट जो हैं अच्छी तरह से रोस्ट हो चुके हैं, तो अभी हम इसे एक ग्रीस की हुई ट्रे के अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे। ट्रे को आप लोगों ने पहले से ही ग्रीस करके रख देना है, क्योंकि प्रालीन को जो है जब हम चूल्हे से उतारते हैं तो ये फ़ौरन से जमने लग जाता है। और इसे ट्रे के अंदर ट्रांसफ़र करने के बाद हम इसको एक ब्लॉक की तरह इकट्ठा कर लेंगे ताकि ये ठंडा होने के बाद आसानी से निकल आए। आधा घंटा पंखे के नीचे रखने के बाद यहाँ पर प्रालीन अच्छी तरह से ड्राई हो चुका है और आप देख सकते हैं कैसे आसानी से ये अलग हो चुका है, क्योंकि हमने इसको ग्रीस की हुई ट्रे के अंदर ट्रांसफ़र किया था। तो अभी हम इसको छोटे-छोटे से हिस्सों में तोड़ लेंगे ताकि इसको क्रश करने में आसानी हो जाए। अभी हम इसे दरदरा सा पीस लेंगे, जो कि हमारे बटर स्कॉच pudding में बहुत ही कमाल का लगता है। इसे आप एक दफ़ा बनाकर रख लें और जिस तरह की dessert या pudding में आप इसे इस्तेमाल करना चाहें कर सकते हैं, बहुत ही कमाल का लगता है। आप इसको सिर्फ एक दफ़ा ही बना लें, ये काफ़ी सारी रेसिपीज़ में आपके यूज़ हो सकता है। अभी यहाँ पर हम एक बॉल लेंगे जिसको हमने थोड़ी सी देर के लिए फ्रीज़र में ठंडा होने के लिए रख दिया था, क्योंकि हम इसमें whipping cream को अच्छी तरह से बीट करेंगे। आजकल गर्मियाँ स्टार्ट हो रही हैं तो whipping cream जो है बीटिंग में थोड़ा सा मसला करती है। अगर आप इस तरह से करते हैं तो आप लोगों की whipping cream आसानी से बीट हो सकती है और इसको अच्छी तरह से बीट कर लेंगे। यहाँ पर हमारी whipping cream अच्छी तरह से बीट हो चुकी है। तो जो caramel हमने बनाकर रखा हुआ था दो से तीन टेबलस्पून के जितना हम इसमें ऐड करेंगे, क्योंकि हमने इसका caramel वाला फ्लेवर देना है। और अगेन हम इसको एक मिनट के लिए बीट कर लेंगे। इस पॉइंट पर आप लोगों को जितना caramel फ्लेवर पसंद हो आप उतना ही इसमें ऐड कर सकते हैं। whipping cream को हम एक साइड पर रख देंगे और जो caramel हमने बना के रखा था उसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड करके इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अभी मेन प्रोसेस जो कि है हमारी recipe का कमाल का प्रोसेस, इसकी असेंबलिंग है। एक ट्रे के अंदर हम थोड़ा सा caramel ट्रांसफ़र करेंगे।
अभी यहाँ पर हम ब्रेड के पीसेस लेंगे जो कि आप लोगों ने अपनी ट्रे के हिसाब से कट कर लेना है इनके एजेस को और इसके अंदर हम इसको प्लेस कर देंगे और अगेन हम इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा सा caramel लगा लेंगे। Caramel लगाने के बाद हम इसके ऊपर से थोड़ा सा प्रालीन छिड़क देंगे। आप लोगों को जितना भी पसंद हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा छिड़क देंगे जो कि खाने में कमाल का लगता है और ऊपर से हम एक लेयर इसकी whipping cream की लगाकर इसको अच्छी तरह से प्लेन कर लेंगे। अगेन हम इसके ऊपर ब्रेड लगाएंगे और यहाँ पर आप लोगों को मेन बात बताती चलूँ कि आप लोगों ने मीठी ब्रेड बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी। आप लोगों ने सैंडविच वाली जो चौकोर वाली ब्रेड होती है वो वाली यूज़ करनी है, इससे कमाल का फ्लेवर बनता है। और ऊपर से दोबारा से हम caramel लगा के ऊपर whipping cream लगाएंगे। आप चाहे तो दूसरी लेयर में भी इसके ऊपर प्रालीन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं लास्ट में लगा कर इसको ऊपर से क्रीम लगा कर प्लेन कर लेंगे। अभी लास्ट में हम इसके ऊपर से और थोड़ी सी प्रालीन छिड़क देंगे जो कि खाने में और लुक वाइज बहुत ही कमाल की लगती है। और इसको ओवरनाइट के लिए हम ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख देंगे। अगर आप इसके बेस्ट रिज़ल्ट चाहते हैं तो आप इस recipe को ओवरनाइट के लिए कम से कम दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में लाजमी से रखिएगा। जब आप इसकी फ़र्स्ट बाइट लेंगे तो आप यकीन माने इस recipe के फ़ैन बन जाएंगे। ओवरनाइट रखने के बाद यहाँ पर हमारा butterscotch pudding अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। तो अभी हम इसे कट करके आप लोगों को दिखाएंगे। बहुत ही क्रीमी टेक्सचर, मुंह में घुल जाने वाला dessert सभी को बेहद ही पसंद आएगा। बगैर मेहनत के, बगैर बेकिंग के ज़बरदस्त caramel cake आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इस पॉइंट पर अगर आप लोगों को मेरी recipe वीडियो अच्छी लगी है तो recipe को लाइक लाजमी कर दिया करें। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को लाजमी से प्रेस कर दिया करें ताकि इसी तरह की सुपर यमी recipe जब भी मैं अपलोड करूं तो सबसे पहले आप लोगों को देखने को मिले। और कमेंट्स में अपना प्यारा प्यारा सा फीडबैक लाजमी दिया करें, इस तरह हमें हौसला अफजाई होती है। इस recipe के अलावा आप मेरे चैनल पर और भी डिलीशियस और super yummy easy recipes watch कर सकते हैं। और इसके अलावा आप मेरे चैनल पर और भी कमाल के अमेजिंग व्लॉग्स जो कि विलेज स्टाइल में देख सकते हैं, जिनको देखने के बाद आपका दिल खुश हो जाएगा। लाजमी से ट्राई कीजिएगा और व्लॉग्स भी लाजमी से वॉच कीजिएगा। तो मिलते हैं और मज़ेदार recipe के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।